कि दोस्टों मैं चावल पाउडर बना ली हूँ और अपना मैं घर में बनाई हूं बजार में भी रेडीमेड आता है पैकेट में और चकी में भी लेगए प्लिटा चकी में भी बनाई देता है चावल का आटा और यहां पर मैं अपना फ्रेज आटा बनाई हूँ घर में एक किलू चावल का इसको लगा लेंगे आटा को गरम पानी से यह देखिए पानी को खोला लिए हैं और नौर्मल आटा लगाना है खोलता हुआ पानी है इसको आटा में डालके मिक्स राता ला लगाना है कौने हां इस तरह से हल का रीपान ढ़के मिला लेंगे आटा को बना लेंगे न हर जेु आटा नवे जो चना एल डाली थी बपईस के मैं प्रक लेह हुआ है इसमें बाकी का लसुन के पत्ता है बार्री कातली हुआ है हाई मिशे हैature कि पशिदमर आता दो कप डाली थी चला दाल को भींगा के उसको फिर पीछ लिये हैं नमक डाल के नमक में डाली हुई हूँ पहले से पिछने समय डाल दी थी और हींग है एक चूटकी हींग निया पती कोरियंडर लिप्स डाल लेंगे बारी कटा हुआ इसको मिक्सब पर लेंगे मिला लेंगे और इसको काट लेंगे यह है फ़रा पिठा और थोड़ा थोड़ा इसमें चना डाल जो पीछ के रखें इसको भर देंगे इस तरह से बंद कर लेंगे और जो नहीं बंद होगा उसको बीच में चोड़ देंगे यह देखिए इस तरह से इस तरह से दो तरप से दबा लेंगे और बीच में चोड़ देंगे इस तरह से और आप चाहें तो पूरा भी दबा सकते हैं इसको पूरा भी दबा सकते हैं इस तरह से भी न लगाना है भाब एक कि थोड़ा से चिकनाहट लगा लेगे इस तरह से मेल लगा लेगे कि इसमें मैं सजालोंगी देखिए इस तरह से पासर साथ मिन्यों टिसको भी पकाएंगे भाफ में फराप इठा बहुत ही स्वादिस्ट थाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा और आपी ट्राइ करें